Friend's So Prophet to Crazy study हम आपको noun gema पढ़ाना Start किए थे तो उसका कुछ parts के बाड़े में भी बताये थे फाइब parts है noun का उसमें proper noun के बाड़े में हम बता चुके थे तो देखिये फ्रौपर noun है Vac습 Wish Alongh Armicata, Common Naown, जाती वचक शऑंँगा Collective noun, somehow in nós तो हम प्रॉपर नाउन के बाड़े में बताएं थे क्या बूले थे इंडिवेजुल कोई भी व्यक्ति कोई भी पर्ट्शन प्लेज और थिंक के बाड़े में बताएंगे तो वह हो गया प्रॉपर नाउन अब हम आईए देखे जाती वचक संगा के बरड़े में बता रहें प्लेज का नाम नहीं है लेकिन वो एक प्लेस है पिपल का नाम नहीं है लेकिन वो पिपल पर जाती के अंदर है थिंग का नाम नहीं है लेकिन वो कोई भी वस्तू है ठीक है यह जिस समझिए For instance, boy is a common noun ठीक है, boy common noun है लेकिन boy's name is Arun Arun के बड़े में जब हम Arun नाम से बुला के कुछ बोलेंगे वो हो गया proper noun जब उसको as a boy denote करेंगे specify के उपर depend करता है ठीक है तो वो हो गया आपका common noun ठीक है, तो Arun क्या है, एक boy है boy प्रजाती के अंदर है Arun ठीक है, girl नहीं है, boy है तो उसका जाती हम denote कर पाड़े वो हो गया आपका common noun समझ में आया दोस्तों तो यहां पर देखिए हम क्या बोल रहे है इसका example में आप समझ में आया जाएगा पासू animal ठीक है, animal बोलेंगे तो वो हो गया common noun अगर हम dog या lion कोई भी animal आपको denote कर देंगे तो वो हो गया आपका common noun वो हो गया आपका proper noun ठीक है, पाहर पाहर कोई भी पाहर का नाम हम बोल देंगे तो वो हो गया proper noun और hill, मतलब normal पाहर जब हम बोलेंगे तो वो हो गया common noun तो यह अपका हम जाती बाचक समझ में आ गया आपको अब देखिए following sentence, कुछ sentence हम दिए उसमें example, common noun आपको समझ में आ जाएगा गाउं बहुत छोटा है village is very small अगर हम बोलते हैं कोई भी village का नाम यहां पूट कर देते हैं village is very small village तो वो हो गया proper noun ठीक है, पसु जंगल में रहते हैं animal is lives in forest ठीक है, lion lives in forest तो यहां lion हो गया आपका proper और animal हो गया, यहां common ठीक है, तो देखिए यहां comparison करके आपको समझाने का try किए अगर आपको नहीं समझ में आया हैं दोस्तों तो आप comment करके जरूर बताइए thank you so much friends और भी noun का parts बाकी है भी हम लेके आएंगे अभी इतना ही, thank you so much आपको अगर वीडियो पसंद आया तो like किजिए, share किजिए, subscribe किजिए thank you so much